नमस्कार, Bansal News में आपका स्वागत है। मैं हूँ दीपक मिश्रा। उपचुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है। राजनीतिक पार्टियाँ अपनी अपनी रणनीति के साथ मैदान में उतर चुकी हैं। कांग्रेस ने जनता को साधने के लिए अपना वचन पत्र जारी कर दिया तो बीजेपी ने भी वोटर्स को साधने पन्ना प्रमुखों की नियुक्ति कर दी है। इधर कांग्रेस विधायक दिलीप गुर्जर ने उपचुनाव को लेकर खुलकर अपनी बात रखी और इस उपचुनाव को कांग्रेस का भविष्य तय करने वाला चुनाव बताया। उपचुनाव से जुड़ी ये तमाम खबरें लेकर हाजिर हैं हम अपनी इस खास चुनावी पेशकश उपचुनाव का चक्रव्यूह में। प्रदेश में होने वाले उपचुनाव को लेकर Kamalnath एक बार फिर 2018 का फॉर्मूला अपनाने की तैयारी में है। 2018 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने घोषणा पत्र की जगह वचन पत्र जारी किया था और प्रदेश की सत्ता हासिल की थी। Kamalnath अब मिनी वचन पत्र के सहारे 28 सीटों को जीतने की कोशिश में जुटे हैं।
वचन के सहारे सरकार में वापस आएँगे नाथ। कांग्रेस ने बनाया सत्ता में वापसी का प्लान। कोरोना पीड़ित परिवार को नौकरी का वादा। वादे के जरिए उपचुनाव जीतने का इरादा। उपचुनाव में जनता को साधने के लिए कांग्रेस ने अपना वचन पत्र जारी कर दिया है। मिनी वचन पत्र के जरिए Kamalnath 2018 वाली रणनीति पर ही आगे बढ़ रहे हैं। 28 सीटों के लिए जारी हुए मिनी वचन पत्र में कांग्रेस ने स्थानीय मुद्दों के जरिए जनता को लुभाने की कोशिश की है। इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि कांग्रेस ने कोरोना का कहर झेल चुके पीड़ित परिवार के एक सदस्य को नौकरी देने का ऐलान किया है। ये नौकरी उस व्यक्ति के पारिवारिक सदस्य को मिलेगी जिसकी कोरोना में मौत हो गई है।
कांग्रेस पार्टी ने अट्ठाईस जगह जहाँ चुनाव हो रहा है विधानसभा का, उसमें अलग अलग वचन पत्र तो तैयार किए ही हैं, वहाँ की जो मूल समस्याएँ, जो मुख्य समस्याएँ, लेकिन साथ ही पूरा मध्य प्रदेश में क्या करेंगे इसके बाद, इसका भी एक वचन पत्र जिसको हम संकल्प पत्र कह रहे हैं, वो जारी करेगी।
इसमें कोई सियासत नहीं है। आज कोरोना के कारण पूरा देश एक आरोपित परेशानी में दंडित हो रहा है। सड़कों पर कई गरीब लोग मारे गए हैं, कई परिवार अनाथ हो गए, कई परिवार एक्सीडेंट में जो है केवल बच्चे बचे हैं, माता पिता पालक सभी मर की डेथ मृत्यु हो गई है। एक सदस्य को हम नौकरी देंगे ताकि वो परिवार संभल सके संविदा आधार पर, और कोशिश करेंगे कि उस परिवार की साज संभाल हो और उनके जीवन यापन में कोई दिक्कत ना जाए।
कांग्रेस ने उपचुनाव के लिए वादों का पिटारा खोल दिया है, जिसमें कई बड़े वादे किए गए हैं। Kamalnath ने घरेलू बिजली उपभोक्ताओं को 100 यूनिट 100 रुपये बिल देने का वादा किया है। कर्मचारियों के बकाया डीए और वेतन वृद्धि जारी करने का वादा भी कांग्रेस ने किया है। अतिथि शिक्षकों के नियमितीकरण की बात भी वचन पत्र में की गई है। गौशालाओं को आर्थिक रूप से मजबूत बनाने के लिए Chattisgarh सरकार की तर्ज पर गौधन सेवा योजना शुरू करने और गौ सेवकों की सेवाएं लेने का भी वादा किया गया है। कोरोना संक्रमण को राज्य की आपदा घोषित करने का भी ऐलान कांग्रेस ने किया है। सरकार आने पर फुटकर व्यापारियों का पचास हजार तक का कर्ज माफ करने का भी वादा किया गया है। कांग्रेस ने अपने वचन पत्र में कांग्रेस के सवा साल जनता का खुशहाल नारा दिया है। इधर बीजेपी कांग्रेस के वचन पत्र को कोरे वादे करार दे रही है।
वो 28 का वचन पत्र करें, इसमें आपत्ति नहीं है, पर जो उनका पुराना वचन पत्र था उस वचन पत्र का क्या हुआ उसके बारे में वचन पत्र जारी करें तो वो ज़्यादा ठीक होगा। 28 विधानसभा का क्यों कर रहे हैं? प्रदेश में उन्होंने जो वादा जनता से किया था सरकार के समय, उस वचन पत्र का क्या हुआ उसके बारे में वो सफ़ेद श्वेत पत्र लाएं।
2018 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस का वचन पत्र मास्टर स्ट्रोक साबित हुआ था। ऐसे में Kamalnath उसी फार्मूले के सहारे बीजेपी को मात देने की रणनीति बना रहे हैं। स्थानीय मुद्दों को लेकर तैयार किया गया मिनी वचन पत्र कांग्रेस और Kamalnath की सत्ता में वापसी करा पाएगा या नहीं, ये देखना दिलचस्प होगा। वासु चौरे, Bansal News, Bhopal.
उपचुनाव से पहले बीजेपी को अचानक कार्यकर्ताओं की याद आने लगी है। पार्टी पन्ना प्रमुख और बूथ प्रमुखों का सम्मेलन कराने जा रही है। पार्टी के बड़े नेता कार्यकर्ताओं की तारीफ में कसीदे गढ़ रहे हैं, तो बीजेपी की कवायद को कांग्रेस मजबूरी का नाम दे रही है।
भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता कुछ भी नहीं चाहता, सिर्फ पीठ पे हाथ चाहता है और कुछ भी नहीं चाहता। बस आपने उस कार्यकर्ता की इतनी सी चिंता कर ली तो अपनी अपनी जान देने के लिए तैयार है इस विचारधारा के लिए। भारतीय जनता पार्टी है जो कार्यकर्ताओं को कहां से शून्य से शिखर तक पहुंचाती है। ये पार्टी की विशेषता है कि कार्यकर्ताओं का चयन करना और उसकी योग्यता के अनुसार उसको आगे बढ़ाना।
एक भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता आधारित पार्टी है। कार्यकर्ता का पद यहाँ सबसे बड़ा है और कार्यकर्ता के पद से बड़ा कोई पद नहीं है। और कार्यकर्ता ही जिसको सम्मान भारतीय जनता पार्टी में मिलता है।
चुनाव सिर पर हैं, ऐसे में बूथ प्रमुख, पन्ना प्रमुख की याद आना स्वाभाविक है। कार्यकर्ताओं की जय जयकार होना भी लाजमी है। बीजेपी संगठन और कार्यकर्ता आधारित पार्टी है। उम्मीदवारों की जीत में कार्यकर्ताओं की मेहनत का बड़ा योगदान रहता है। प्रदेश के 28 सीटों पर होने वाले उपचुनाव बहुत महत्वपूर्ण हैं, लिहाजा कार्यकर्ताओं को महत्व दिया जा रहा है। राष्ट्रीय पदाधिकारियों के सम्मान समारोह में भी नेताओं का फोकस कार्यकर्ताओं पर नजर आया।
भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता कुछ भी नहीं चाहता, सिर्फ पीठ पे हाथ चाहता है और कुछ भी नहीं चाहता। बस आपने उस कार्यकर्ता की इतनी सी चिंता कर ली तो अपनी अपनी जान देने के लिए तैयार इस विचारधारा के लिए। भारतीय जनता पार्टी है जो कार्यकर्ताओं को कहाँ से शून्य से शिखर तक पहुंचाती है। ये पार्टी की विशेषता है कि कार्यकर्ताओं का चयन करना और उसकी योग्यता के अनुसार उसको आगे बढ़ाना।
एक भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता आधारित पार्टी है। कार्यकर्ता का पद यहाँ सबसे बड़ा है और कार्यकर्ता के पद से बड़ा कोई पद नहीं है। और कार्यकर्ता ही है जिसको सम्मान भारतीय जनता पार्टी में मिलता है।
नेताओं का कहना है कि बीजेपी कार्यकर्ता आधारित पार्टी है और पार्टी में हमेशा ही कार्यकर्ताओं की पूछ परख होती है। प्रधानमंत्री से लेकर मुख्यमंत्री तक सभी कार्यकर्ता हैं। वहीं कांग्रेस का आरोप है कि आयातित नेताओं के चलते बीजेपी के मूल कार्यकर्ता की अनदेखी हो रही है। अब चुनाव के चलते बीजेपी को कार्यकर्ता याद आ रहे हैं।
कार्यकर्ता आधारित संगठन ही है भारतीय जनता पार्टी। भारतीय जनता पार्टी में प्रदेश अध्यक्ष बी डी शर्मा भी कार्यकर्ता हैं, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान भी कार्यकर्ता हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भी कार्यकर्ता हैं।
भाजपा ने पंद्रह वर्ष सत्ता में रहने के बाद अपने कार्यकर्ताओं को भुलाया, उनकी अनदेखी करी और लगातार उनकी उपेक्षा करी, जिसका परिणाम है भाजपा सत्ता से बाहर हुई और ये हालत है। उपचुनाव आए तो फिर कार्यकर्ता याद आ रहे हैं, लेकिन कार्यकर्ता भी ये सब याद रखता है। चुनाव के अंदर भाजपा को जवाब देता है, उन नेताओं को जवाब देता है जो खासकर उन्हें भुला देते हैं, उनकी उपेक्षा करते हैं।
इसमें कोई दो राय नहीं है कि बीजेपी के बैनर तले चुनाव जीतना है तो कार्यकर्ताओं को साधना जरूरी है, क्योंकि अगर बीजेपी का स्वाभिमानी कार्यकर्ता रूठा तो सत्ता का दरवाजा बंद और वहीं दिल से जुटा तो जीत की राह आसान हो जाती है। जुगल किशोर शर्मा, Bansal News, Bhopal.
सागर जिले की सुर्खी सीट में हाई प्रोफाइल मुकाबले की जमीन तैयार हो चुकी है। कैबिनेट मंत्री गोविंद सिंह राजपूत को चुनौती देने पारुल साहू मैदान में है। सुर्खी के संग्राम में अब बीजेपी और कांग्रेस के बीच श्रेय की सियासत शुरू हो गई है। विकास के नाम पर दोनों ही दल एक दूसरे को आंखें दिखा रहे हैं।
सुर्खी में बढ़ने लगा है सियासी तापमान, श्रेय लेने को लेकर शुरू हुआ घमासान। उपचुनाव से पहले सौगातों की बारिश। कांग्रेस बोली बीजेपी की है धोखा देने की आदत। प्रदेश में जिन 28 सीटों पर उपचुनाव का महासंग्राम होने जा रहा है, उनमें सागर जिले की सुरखी विधानसभा सीट भी शामिल है। सुरखी का संग्राम इस बार बेहद रोमांचक और दिलचस्प होने जा रहा है। पिछले दिनों जैसी नगर में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने 250 करोड़ रुपए से ज्यादा की सौगात दी थी। इनमें सुर्खी के जनपद भवन, कॉलेज और नगर पंचायत के कई विकास कार्य शामिल हैं। बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़ने जा रहे कैबिनेट मंत्री गोविंद सिंह राजपूत का कहना है कि पिछले 15 महीने में सुर्खी में विकास का जो पहिया थम गया था, बीजेपी सरकार में उसने एक बार फिर रफ्तार पकड़ ली है।
भारतीय जनता पार्टी का मैं प्रत्याशी हूँ और भारतीय जनता पार्टी में आने के बाद जब से मैं भारतीय जनता पार्टी में आया हूँ तब से मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी ने करीब 500 करोड़ रुपया अभी तक सुर्खी विधानसभा के लिए स्वीकृत किए हैं विभिन्न योजनाओं के लिए, जो काम करीब करीब शुरू होने वाले हैं। तो लोग समझ रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी में काम नहीं होता है और काम करने वाली सरकार भारतीय जनता पार्टी की सरकार है।
बीजेपी सरकार की सौगातों पर कांग्रेस उम्मीदवार पारुल साहू सवाल खड़े कर रही हैं। पारुल का कहना है कि इनमें से ज्यादातर विकास कार्य पहले ही स्वीकृत हो चुके हैं। उन्होंने कहा कि जनता के साथ बार-बार धोखा करना बीजेपी की आदत बन चुकी है।
अब ये जनता देख रही है और आप सभी मीडिया के लोग हैं, आपसे समझदार और आपसे ज़्यादा अपडेट मुझे लगता कोई नहीं रहता है। जिस तरह से जिन परियोजना का फिर से उद्घाटन हुआ है या मांग की गई है, जिसका पहले ही आप सबको पता है कि Twitter पोर्टल में शिवराज जी के पहले से डला हुआ है और उनमें से अधिकांश काम स्वीकृत पहले से ही हैं, तो अब आप समझ सकते हैं जनता के साथ बार-बार जनता को धोखा देने की किसी एक व्यक्ति की आदत बन चुकी है।
पारुल के आरोपों पर बीजेपी ने पलटवार करते हुए कहा कि वो ये ना भूलें कि क्षेत्र के ज्यादातर विकास बीजेपी और शिवराज सरकार की देन है।
तो भारतीय जनता पार्टी, जहाँ तक बात है, भारतीय जनता पार्टी विकास के रास्ते पर आगे चलती है। और जहाँ तक आप कहें कि विकास की बात वो अगर कर रही हों तो ये ध्यान रहे कि भारतीय जनता पार्टी और माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी की सरकार में होने के बाद क्षेत्र का विकास हुआ था। कांग्रेस की सरकार ने विकास किया नहीं था। जो भी विकास हुए वो शिवराज सिंह जी और भारतीय जनता पार्टी के कारण हुए थे। ये, ये मुझे लगता है याद रहेगा तो अच्छा होगा।
सुर्खी की लड़ाई में इस बार विकास के साथ ही दल बदल भी बड़ा मुद्दा बन सकता है। कांग्रेस और बीजेपी दोनों ही पार्टियों के उम्मीदवार पाला बदलकर चुनावी रण में कूदे हैं। फिलहाल श्रेय लेने की सियासत सुर्खी में जोर पकड़ रही है। सियासी दावों के बीच अंतिम फैसला तो जनता ही करेगी कि किसके साथ वो आगे विकास की राह पर आगे बढ़ना चाहती है। पंकज प्रजापति, Bansal News, सागर।
प्रदेश में होने जा रहे उपचुनाव यूँ तो कई मायनों में खास और अलग है, लेकिन ये चुनाव कांग्रेस के लिए कुछ ज्यादा ही खास है। खाचरौद से कांग्रेस विधायक दिलीप गुर्जर का कहना है कि ये उपचुनाव कांग्रेस के भविष्य को तय करने वाला चुनाव है। उन्होंने कहा कि इस समय कांग्रेस के सामने सबसे बड़ी चुनौती एकजुट रहने की है। इतना ही नहीं, उपचुनाव में कांग्रेस की भूमिका सहित कई मुद्दों पर उन्होंने बेबाकी के साथ अपनी राय रखी। दिलीप गुर्जर से खास बातचीत की Bansal News एट शरद द्विवेदी ने।
तो हमारे साथ हैं नागदा से कांग्रेस के विधायक दिलीप गुर्जर जी, सीनियर कांग्रेस लीडर Madhya Pradesh के। सर, बहुत स्वागत करता हूं।
जी धन्यवाद जी।
दिलीप जी, पहली तो मैं यही चीज़ आपसे जानना चाहूँगा, हमने सुना प्रलोभन आपके पास भी बहुत थे, और बहुत लोगों ने आपसे संपर्क भी किया, बीजेपी के सीनियर लीडर्स भी आपके संपर्क में आए। क्या वजह थी? पहले तो यही कंफर्म कीजिए कि लोग मिले थे और मिले और फिर भी आप उधर अविचलित रहे, इसकी इसकी क्या वजह?
जहाँ तक मिलने नहीं मिलने का सवाल है, हमारी शुरू से ही कांग्रेस से आस्था रही। जब 2003 में मैं निर्दलीय विधायक रहा, उस समय भी कांग्रेस पार्टी के साथ ही रहा और मजबूती के साथ हर परिस्थितियों में कांग्रेस के साथ रहा। मेरे क्षेत्र में राज्यसभा के नेता और केंद्रीय मंत्री थावरचंद गहलोत जी भी निवास करते हैं, उनके क्षेत्रों से मैं आता हूँ और कांग्रेस के प्रति हमारी आस्था है।
तो ये आस्था की बात है और आस्था के चलते आप डटे रहे। कितने प्रलोभन आप पर भी डोरे बहुत डाले गए,
ये तो सभी तो राजनीति में सब चलता ही रहता है, सब एक दूसरे पे प्रलोभन देते ही रहते हैं।
तो आपके पास भी लोग तो आए थे।
हाँ, वो तो सब आते ही हैं और जाते ही हैं वो सब।
हमने ये भी सुना कि जब कांग्रेस की सरकार थी गुर्जर साहब, तो आपने काफ़ी आगाह किया था उस समय के मुख्यमंत्री Kamalnath जी को, तमाम सीनियर लीडर्स को, क्योंकि मालवा एक बड़ी गतिविधि का गढ़ था और आपके उन लोगों से आपके कई मित्र हैं जो इस समय बीजेपी में हैं और ये सब आपको वास्तविक स्थिति बता रहे थे,
निश्चित रूप से उस समय जो मैं, मैं खुद भी चार बार का एम एल ए रहा हूँ, परंतु जो जो बातें हमारे पास आती थी हम निश्चित रूप से हमारे विधायकों के साथ शेयर करते थे, उनको भी आगाह करते थे कि कांग्रेस विधायकों में असंतोष थे, उसको कंट्रोल करने की आवश्यकता है।
लेकिन उन बातों पे गौर नहीं किया गया जिस तरह से किया जाना था।
जिस प्रकार से उन्होंने भी किसी ने आशा नहीं करी थी सिंधिया जी पूरे दल बदल के साथ चले जाएंगे, निश्चित रूप से वो क्यों गए समझ में नहीं, हमको खुद को नहीं आया वो क्यों गए।
अभी जो उपचुनाव का इक्वेशंस आप मध्य प्रदेश में देख रहे हैं, Kamalnath जी पूरी मजबूती से कोशिश कर रहे हैं, किला लड़ा रहे हैं, आप किस तरह से देखते हैं? क्योंकि बिकाऊ टिकाऊ का नारा कांग्रेस दे रही है, आ, उसका ये भी दावा है कि जनता सब समझ रही है, कि किस तरह से आप देखते हैं इन उपचुनाव को?
निश्चित रूप से अब चुनाव को लोकतंत्र की दृष्टि पब्लिक को देखना होगा। बहुत सारे हमारे कांग्रेस के मंत्री थे, उधर गए तो ही मंत्री, तो उन, उन, उससे जनता को क्या फ़ायदा मिले। सिंधिया जी गए तो उनको क्या फ़ायदा मिले, तो आने वाला भविष्य बताएगा कि, कि, कि परंतु जनता को यदि उन जाने के बाद यदि किसानों को दो, दो लाख का मुआवजा बीमा मिलता और जिन जिन मुद्दों पे गए वो उनका फ़ायदा बीजेपी में जाके करते तो एक मजबूत स्थिति वो उन, उन लोगों की होती। निश्चित रूप से कांग्रेस कार्यकर्ता जो पंद्रह साल तक संघर्ष करता रहा है और, और अपने आप को ठगा महसूस कर रहा है कि जिन्होंने जन, जनता ने जिनको वोट दे के पहुँचाया, तो निश्चित रूप से वो कहीं ना कहीं जनता में उनके प्रति आक्रोश है।
आप आपको लगता है ये मुद्दा बड़ा मुद्दा बनेगा और कांग्रेस इसकी ऊपर उसकी निगाह भी है?
नहीं, निश्चित रूप से ये, ये तो जनता का मुद्दा है। जनता ने जिस विश्वास के साथ कांग्रेस को जिताया था और वो चा, जनता चाहती थी कि पाँच साल पंद्रह साल बीजेपी की सरकार रही, ये पाँच साल कांग्रेस की सरकार को भी वो, वो देखिए किस प्रकार से काम आ, करती है, परंतु वो सब नहीं हो पाया तो कहीं ना कहीं जनता के मन में आक्रोश तो है ही इस बात का।
चुनाव के नतीजे जो भी हों दिलीप जी, लेकिन ऐसा कहने वालों की कमी नहीं है कि मध्य प्रदेश में अब कांग्रेस की स्थिति काफ़ी ख़राब है। और वो ये भी कहते हैं कि एक चमकदार चेहरा जो था Jyotiraditya Scindia, वो अब कांग्रेस के साथ नहीं है। आ, मैं ये नहीं कहूँगा कि युवा लीडरशिप आपके पास नहीं है, जयवर्धन सिंह जी हैं, जीतू पटवारी हैं, और भी तमाम लीडर हैं, और आप भी अभी कोई बुज़ुर्ग नेताओं की श्रेणी में शामिल नहीं हैं, लेकिन फिर भी आपको क्या लगता है, आपने कांग्रेस के बहुत उतार चढ़ाव के पल देखे हैं, आपको क्या लगता है कांग्रेस के लिए सबसे बड़ी चुनौती इस समय आप क्या देखते हैं?
कांग्रेस की सबसे बड़ी चुनौती है अपना आप को एकजुट रखना और कार्यकर्ताओं तक अपनी पेट बनाने की आज आवश्यकता है। हर छोटा सा कार्यकर्ता को मान सम्मान देने की आवश्यकता है। यदि हम अपने कार्यकर्ता को मान सम्मान देंगे तो हमें कांग्रेस को मजबूत होने से कोई नहीं रोक सकता।
ये मुझे लगता है सबसे महत्वपूर्ण मंत्र है। आने वाले चुनाव की अगर मैं बात करूं 2023 में, तो आप यही मानते हैं कि कार्यकर्ता का मान सम्मान और लीडरशिप को सामने लाना, और जो गलतियां पंद्रह महीने की सरकार में हुई, जिन नेताओं को मौका मिलना चाहिए आगे बढ़ने का, चाहे संगठन में चाहे कैबिनेट में, आगे जब भी जो भी परिस्थितियां बनती हैं वहां ये गलतियां अब आगे नहीं होनी चाहिए।
निश्चित रूप से हमारा सबसे बड़ा उद्देश्य तो हमें कांग्रेस सरकार को मजबूत करने का रहना चाहिए, उसको मान उस दृष्टिकोण रखते हुए सरकार का गठन होना चाहिए। हमारी बात हमने हम हाईकमान तक पहुंचाई है, परंतु हम चाहते हैं कि ये पूरा कांग्रेस एक मजबूत रूप से उभरे। ये चुनाव आने वाले भविष्य को हम तय करेंगे कि हमारी क्या स्थिति आने वाले समय में रहेगी। यदि स्थिति कांग्रेस की बनती है तो कांग्रेस को किस प्रकार मजबूत किया जाए, यदि कांग्रेस का पक्ष कमज़ोर रहता है तो उसको आने वाले समय में कांग्रेस को कैसे मजबूत किया है उस पर मनन करने की आवश्यकता है।
आप भविष्य की लीडरशिप के तौर पर किसे देखते हैं? आखिर आखिर अब आपको क्या लगता है, अब आप ही लोगों को संभालना है कांग्रेस को। Kamalnath जी, मैं ये नहीं कहूँगा कि अगले चुनाव में वो चेहरा नहीं हो सकते हैं कांग्रेस का, लेकिन फिर भी अब कांग्रेस को अपने नंबर दो, नंबर तीन, इन इन चेहरों को भी सामने लाना होगा।
कांग्रेस को तो एक टीम के रूप में काम करने की आवश्यकता है। बीजेपी एक का जो संगठन है उसे लड़ने के लिए एक टीम वर्क के रूप में हमें आज काम करने की आवश्यकता है। हम अलग अलग चेहरों के बीच में नहीं जाते, एक संगठन के रूप में जनता के बीच में जाएंगे तो निश्चित रूप से हर नेता का अपना अपना एक प्रभाव एक क्षेत्र रहता है। जो जनता के बीच में जहाँ काम करता है, जिस इलाके में काम करता है, वहाँ उसकी ज़्यादा पेट रहती है। तो निश्चित रूप से एक टीम भावना के साथ हम काम करें तो आने वाले समय में हम बहुत मजबूत स्थिति में रहेंगे।
आखिरी सवाल कर रहा हूँ आपसे, आप चौथी बार के आप विधायक हैं, ऐसा क्या करते हैं आप? जाहिर तौर पर जन सेवा और नागदा के विकास का आपने निश्चित तौर पर जो बीड़ा उठाया है, आपने काफ़ी हद तक उसको पूरा किया होगा, तभी लोग आप पर भरोसा जता रहे हैं। तो कुछ अपनी इस तरह की चीज़ों पर थोड़ी रोशनी डालिए कि आपने नागदा के लिए क्या किया, और एक जनप्रतिनिधि अगर अपनी यात्रा को निरंतर आगे बढ़ाता है, चौथी बार का वो विधायक है, तो वो क्या करता है?
निश्चित रूप से मैं मेरे क्षेत्र की जनता का बहुत बहुत आभारी हूँ, जिन्होंने मुझे लगातार मैं चौथी बार चुना गया और पहली बार मतलब मैं ही व्यक्ति हूँ जो चौथी बार इस क्षेत्र से चुन के गया हूँ। मैं सत्ताईस साल की उम्र में विधायक यहाँ पर नाइन्टी थ्री में बना था। उसके बाद मैं लगातार जनता के बीच में रहकर, जनता के सुख दुख में रहकर उनकी छोटी छोटी आवश्यकताओं की पूर्ति करने का मेरा प्रयास होता है। मैं हमेशा जो हमारा क्षेत्र मजबूत मजबूत मजबूर के लिए हम आम आम कांग्रेस कार्यकर्ताओं के साथ हमेशा खड़े रहते हैं, उनके सुख दुख में भागीदारी रहते हैं। और चाहे किसान हो चाहे मजदूर हो, सबके लिए हम संघर्ष करते हैं, हमेशा तैयार। अभी हमने करीब हमारे क्षेत्र के पाँच हज़ार मजदूर उद्योग उनको काम पे नहीं रहा, हमने स्वैच्छिक नागदा भी बंद करा था और पूरी ताकत के साथ क्षेत्र की जनता ने हमें समर्थन दिया। तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं जन, जनता के प्रति हम वफादारी के साथ उनके लिए काम करते हैं। और हमें बीच में हमने Kamalnath सरकार से नागदा को जिला बनाने की प्रस्ताव भी पास कराया था। हमारे शिवराज जी से भी हमने अनुरोध किया है कि गजट नोटिफिकेशन करके नागदा को जिला बनाने की प्रक्रिया आगे बढ़ाए। तो निश्चित रूप जब जन दर्शन यात्रा में आए थे शिवराज जी, उन्होंने भी घोषणा करी थी। तो निश्चित रूप से आने वाले जब बीजेपी की घोषणा है और हमारी वहाँ केंद्रीय मंत्री जी को भी हमने पत्र दिया था, गहलोत जी, उन्होंने भी शिवराज जी को पत्र प्रेषित किया है तो कि नागदा जिला बने, इसके लिए हम प्रयास रहते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद दिलीप जी, और बहुत शुभकामनाएं आपको आपकी भावी राजनीतिक यात्रा के लिए। ये थे दिलीप गुर्जर जी, सीनियर कांग्रेस लीडर और चार बार के विधायक नागदा से। और आप देखते होंगे कोई बनावट नहीं है उनके व्यक्तित्व में, एक सादगी है, एक सरलता है। कोई बढ़ चढ़कर वो बातें नहीं करते हैं, ना बढ़ चढ़कर वो दावे करते हैं। शायद यही उनकी सफलता का सबसे बड़ा राज है कि उनका व्यक्तित्व काम को समर्पित है, वो बोलने से ज़्यादा करने में यकीन रखते हैं। और यही वजह है कि नागदा, जैसा उन्होंने कहा कि पाँच हज़ार श्रमिक जो इस कोरोना काल में मंदी की वजह से छटनी का शिकार हुए, उनके लिए स्वेच्छा से नागदा बंद का आयोजन था और ये एक उनका दावा है कि ज़बरदस्त सफल रहा, क्योंकि लोगों ने खुद आगे बढ़ चढ़कर इसका समर्थन किया।
उपचुनाव का चक्रव्यूह में फिलहाल इतना ही। दीजिए इजाजत, नमस्कार।